जब पूरा शहर कोरणकाल में अपनी जान बचाने के लिए घरों में दुख्का था तो उन्हीं की जान बचाने का वास्ता दे कर स्थानिय प्रशासन के कुछ लोग जम कर अपनी जोलियां भर रहे थे एक नहीं कई विभागों ने बहती गंगा में हाथ धोने की योजनाई बना डाली जिसे यहां मौका मिला लूटता रहा इस दोरान ना सिर्फ नागरिकों की गाड़ी कमाई का पैसा लूटा बलकि जन सेवा के नाम पर मिले फंट का भी बंदर बाठ हुआ दूसरे शब्दों में कहें तो कोविट की आपदा को मनपा में ब्रिष्चाचारी प्रवर्ती ने अफसर में बदल दिया इसी में से एक है सरसट लाग का स्टेशनरी घोटाला जी हां महानगर पालिका के विविद्वे भागों समेथ जोन कारेलों में स्टेशनरी तथा प्रिंटिंग मटीरि आपूर्ती की आड में सरसट लाग रुपए का खोटाला सामने आया है स्वास विभाग को कोविट का लावधी में सामगरी की आपूर्ती किये बिना बिल भुकतान किये जाने का मामला उजागर हुआ स्वास अदीकारी डॉक्टर संजेच चिलकर के ध्यान में यह बात आई उन्होंने अतिरिक ताइप तुराम जोशी से इसकी शिकायत की जाच में बिना सामगरी आपूर्ती किये बुकतान करने की पुष्टी हुई है 13 दिसंबर को F.I.R. पदमाकर कॉलाबा साकोडे पर 41 फर्जी फाइलों को तयार कर 67 लाग का बिलका भुकतान लेने का आरोग 14 दिसंबर को पदमाकर कॉलाबा साकोडे ने 67 लाग 8630 लाख रुपे का भुकतान वापस कर फाइले मनपा को लौटाई 15 दिसंबर को 6 अधिकारियों और करमचारियों को निलंबित कर विभागिय जांच आरम की गई 16 दिसंबर को सदर पुलिस ने पदमाकर साकोडे और भतिजे अतुल साकोडे समेत 90 ठेकेदारों के खिलाफ 1.4 लाग की अनियमित्ता का मामला दर्च किया 17 दिसंबर को पदमाकर साकोडे और अतुल साकोडे को गिरफतार कर 20 दिसंबर तक PCR लिया गया 17 दिसंबर को मरपा ने प्रोजेक्ट विभाग के करमचारी सानिस गोखे को नोटिस जारी कर जांच आरम की 18 दिसंबर को सदर पुलिस ने वित्त एवं लेखा विभाग के आडिटर मुहमत अफवाक अहमत और सामन्य प्रशासन विभाग के करमचारी मोहन पडवन्शी को गिरफतार किया जांच में पता चला कि 20 दिसंबर 2020 से 21 मार्च 2021 यानि तीन महने की अवधी में घोटाला किया गया इस मामले में मनपा के सामन्य प्रशासन विभाग सहायक अयुक मनेश धामेचा प्रमुख लेखा ववित्त अधिकारी विजे कोले वित्त विभाग में कारियरत अन्य कर्मचारी अश्वाक एहमत राजश मेश्राम सामन्य प्रशासन विभाग के मोहन पडवन्शी को नोट लगलक नाम की चार कमपनियों को ये भुक्तान किया गया है। अपनी सुश्मा साकोडे, भाई मनोहर साकोडे और भतीजे अतुल साकोडे पर 41 फर्जी फाइलों को तयार कर 67 लाग का फर्जी रूप से बिल भुक्तान लेने का आरोप लगाया गया है। अध्यम से ठेकिदार साकोडे ने कई फर्जी भी लुठाया है। मनपा के सभी विभाग में मन्जूरी के लिए आने वाली हर फाइल, लेटर और फाइल मानेजमेंट प्रणाली से आगे भेजी जाती है। स्टेशनरी घोटाला, सामान अन्य विभागों में भी घोटाले की आशंका में आयुक्त ने सभी विभागों को बिलकी कड़ाई से जाच करने के निर्देश दिये। इसके लिए छे सदस्यों की समिती भी बनाई गई। की जा रही है। मनपा में हड़कम मच गया है। सामने अए घोटाले में सबक लेकर सभी विभागों में तीन लाग से कम खर्च की गई फायलों की जाच शुरू कर दी गई है। आइक तो राधा कुश्रन भी ने कहा है कि जाच में दोशी पाय जाने वाले किसी को बक्षा नहीं जाएगा। सदन में अनेक पुद्दों पर बड़ा रहने वाले सत्तापक्ष और विपक्ष ने घोटाले पर प्रशासन को कडगरे में खड़ा कर दिया। भाच्पा नगर सेवक विजे जलके ने जन्म मृत्यू विभाग में एक करोड से ज्याता रुपए का घोटाला होने का आरोप लगाया। शेहर कॉंग्रेस अध्याक्ष तथा विधायक विकास ठाकरे ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर गोटाले की जाज के लिए उच्चिसतरीय जाज कमिटी गठित करने वा मनपा बर्ख्वास करने की मांग की है। उन्होंने कहा दरसल इस ब्रश्चाचार में कर्मचारियों से लेकर अधिकारियों की पूरी श्रिंखना जुड़ी है। पत्ने 24 घंटे की निविदा निकाल कर सामगरी खरीदी की गई। राधा स्वामी सत्संग में मरीजों के लिए 5000 बैट खरीदे गए। गादी, चादर, तकिया खरीदे के गए। वह बैट तथा अन्य सामगरी कहां चली गई। इसका मनपा प्रशासन के पास कोई भी रिकॉर्ड नहीं है। सानिटाइजर, PPE किट, हैंड ग्लोज, मास पर खर्च का कोई लेखा जोका नहीं है। कॉरिंटीन सेंटर पर मरीजों के भोजन वर नाश्ते को लेकर भी कई बार भवाल हुआ। इसमें भी बड़ा ब्रश्चाचार होनी का जलके ने आरोप लगाया है। नगर सेवक विजोय जलके ने पत्र परिशद में स्वास्त विभाग में स्टेशनारी खरीदी गोटाले के बाद जन्ममरुत्यु विभाग में एक करोड दस लाख रुपे के गोटाले का अरोप लगाया। उन्होंने कहां कि इस गोटाले में छोटे करमचारियों को निलंबित कर अधिकारियों का बचाव किया जा रहा है। मनपा में स्टेशनरी खरीदी गोटाले में सत्ता पक्षनेता पर सनरक्षन देने का आरोप लगाते हुए इस पूरे प्रकरण की उचिसतर ये जाज करवाने की मांग अब की जा रही है। प्रकरण की सही जाज करवाई जाए सो सत्ता पक्ष के प्रमुक नेता वस कुछ अधिकारी इस घोटाले में मार्दर्शक वस शड्यंत्र करता की भूमिका में भी नजर आएंगे। प्रकरण की उचिसतर ये जाज करवाने पर शेहरबासियों को न्याय मिल पाएगा। नागरिकों से लिए गए विवधिक करों के रकम में ब्रश्चाचार भी हुआ है। प्रश्चाचार में लिपत चाहे कोई बड़ा दिकारी हो या फिर कोई बड़ा मेता सभी पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए। नंदलाल कमेटी के माध्यम से जांच कराई गई थी। उस दोरान नगर सेवकों को जेल यात्रा भी करनी पड़ी थी। आरोप है कि 15 वर्श तक सत्ता में रहते हुए भाजपा के कुछ नेताओं ने ठेकेदार के साथ मिलकर व्रश्चाचार को स्वरक्षन दिया है। विधायक ठाकरे मनपा में माहा पौर भी रहे, वे मनपा की बस अंचालन सेवा के बारे में भी सवाल उठाते रहे, दावा किया जा रहा है कि इस प्रकरण को लेकर कॉंग्रेस मनपा चुनाओं में भाजपा के विरोध में कैम्पेन करेंगे। इसमीन सदर पुलिस ने इसकी जांच आर्थिक अप्राज शाखा अर्थात EOW को सौप दी है। जा रहा है, फिलाल इसकी कडियां जोडने का काम शुरू है। जांच की तहे तक जाने के लिए मनपा ने कुछ दस्तावेजों की दरकार की है। मनपा प्रशासन का पुलिस को जाच में सयोग नहीं मिल रहा। जाच आर्थिक अप्राज शाखा के सुपर्द किये जाने से बड़े अधिकारियों तक जाच की आच पोहुचने के कयास लगाए जा रही है। इसलिए अधिकारियों को बचाने के लिए मनपा प्रशासन आर्थिक अप्राज शाखा को दस्तावेज देने में खत्रा रही है। उसी कूलर का बाजार मुल्य 8,024 रुपे था। 120 लिटर का एकजास्ट कूलर मनपा ने 89,000 में खरीदा। उस समय उसका बाजार मुल्य 8,496 रुपे था। ऐसे विविद 14 प्रकार की सामगरी बाजार मुल्य से कई गुणा ज्यादा दाम में खरीदी की गई। कि सामगरी पर कितना खर्च किया गया है इसकी उन्हें जानकारी नहीं दी गई। 13 जुलाई 2017 से 9 अक्तुबर 2017 के बिच ये सामगरी खरीदी की गई है। साफ है कि हमारे रखवालों की ही नियत साफ नहीं है। ऐसे चहरे बेनकाब होने चाहिए। उन्हें सलाखों के पीछे भेजा जाना चाहिए। उनसे पूरी वसुली की जाए। उनकी सेवा लाप को भी रोका जाए। अन्यथा इस तरह के घोटा ले और भी होते रहेंगे। प्राक्टिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फाकल्टी, पर्सनल ग्रूमिंग जैसे कई सारे बेनफिट्स आप पास सकने है। Flywheel Aviation Academy, One Degree, Three Job Opportunities. Flywheel Aviation Academy, Gives you a Degree or Diploma with a Job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gali Nagar, LAD College Square, Beside Karnataka Bank Nagpur.